नमस्कार, एबीसी यानी एस्ट्रो भाम्बी चैनल में आप सबका स्वागत है। सबसे पहले आप सबको, सारे देशवासियों को दिवाली की, दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। दिवाली का पर्व एक ऐसा पर्व है जो हम सब के लिए बहुत सारी उम्मीदें लेकर आता है। व्यापारी लोग इसे व्यापार का वर्ष बोलते हैं, व्यापार की शुरुआत बोलते हैं, और किसान अपने तरीके से इसको सोचता है। हर कोई दिवाली से कहीं ना कहीं कहीं कोई उम्मीद लगाता है। दिवाली का जो पर्व है ये वैदिक काल से होता आया है। दीपावली तब भी सेलिब्रेट की जाती थी, लेकिन जिस दीपावली को हम सब जानते हैं इसका प्रादुर्भाव या शुरुआत भगवान राम से होती है। चौदह वर्ष जब भगवान राम वनवास में रहे तो अयोध्या सूनी हो गई थी, वहाँ दिए नहीं जले थे, वहाँ उत्सव नहीं हुआ था, वहाँ कोई रंगरेलियाँ नहीं होती थी, वहाँ एकदम उदासी छाई हुई थी, अवसाद का माहौल था। और जब भगवान राम माँ सीता के साथ दीपावली की रात को वापस आते हैं तो उस खुशी के लिए, खुशी के मौके को सेलिब्रेट करने के लिए पूरे अयोध्यावासी और पूरे इस महासिंध के लोग लोगों ने वहाँ पर दीपों का प्रज्वलन किया, दीप जलाए, घी से, किसी तेल से, जैसी क्षमता थी उसके हिसाब से, और एक स्वास्तिक बनाकर भगवान राम और सीता को मन में बैठा के पूजा की, दर्शन किए। ये सब परंपरा थी। उसके बाद दीपावली का त्यौहार पूरे देश में चलता रहता है। यहाँ से ऋतु परिवर्तन है, बहुत सारी बातें हैं। अब हम थोड़ा पटाक्षेप करते हैं और आज से साठ साल पहले चलते हैं, यानी 1959। 1959 में जब दीपावली पड़ी थी तो पड़ी थी वो 31 अक्टूबर 1959 को। और उसके बाद अब यह एक त्यौहार आया है साठ वर्ष के बाद। ये दोनों चीज़ें बड़ी महत्वपूर्ण हैं। जो भी ग्रह होते हैं हमारे, जब दीपावली होती है आप सब जानते हैं, जब सूर्य और चंद्रमा एक राशि में होते हैं, यानी अमावस होती है, तुला राशि में एक घटना घटती है, तब दीपावली के इस त्यौहार को हम मनाते हैं। और इसलिए भी मनाना आवश्यक हो जाता है कि उस ज़माने में जब अमावस है, अमावस की रात है, तो प्रकाश तो होगा नहीं, तो कैसे प्रकाशित करें? तो दीपों के त्यौहार का मतलब यह है कि अंदर की जो अवसाद है, अंदर की जो वेदना है, उससे बाहर निकलें और एक जगमगाहट में, एक वातावरण की जगमगाहट और दूसरी स्वयं की जगमगाहट, तो दोनों की आत्मा की भी, तो इस तरह से उस त्यौहार का एक पूरा जो हम सेलिब्रेट करते हैं, आप सब जानते हैं। तो 1959 में क्या हुआ था, बृहस्पति और शनि 60 साल के बाद एक ही राशि में आते हैं और ये घटना हर हर परिवर्तन के साथ चलती है। 60 वर्ष के बाद उसी राशि में आते हैं। इस साल की हम बात करें, अगर 2019 की बात करें तो आज की डेट में बृहस्पति रहेगा वृश्चिक राशि में और शनि रहेगा धनु राशि में। उसके बाद 5 नवंबर को शनि और बृहस्पति की युति होगी। यही युति चलेगी अगले साल तक, उसकी बात बात बाद में करेंगे। 1959 में क्या था, जब दिवाली थी उस समय दिवाली के दिन बृहस्पति वृश्चिक राशि में था और शनि धनु राशि में था। तो आज से 60 साल पहले की मैं बात कर रहा हूँ। तो वहाँ पर अगर हम भारतवर्ष की बात करें, देश को आज़ाद हुए कुछ वर्ष ही हुए थे और देश आगे बढ़ने की तैयारी में था और देश में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन से है, जो औद्योगिकरण, वो तो 19वीं शताब्दी में यूरोप में हो गया था, बाहर और बाहर के देशों में हो गया था। हमारे देश में तब हुआ था। सारे बांध बने थे, सारी नहरें बनी थीं, जितना कंस्ट्रक्शंस हैं, बहुत सारे कॉलेजेस वगैरह, ये सारा विकास का एक दौर है, उसको देखते हैं। जब भी विकास होता है तो उसके साथ में जो उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं बड़े ख़तरनाक होते हैं। चूँकि देश आज़ाद हुआ था तो शायद सोचा नहीं, एक ही दिशा में सोचा कि विकास करना है, बेहतर करना है, तो बेहतरी तो जो हुई सो हुई आपके सामने है, लेकिन उससे जो साइड इफ़ेक्ट्स हुए, झंझट हुए, उस सब हमको झेलने पड़ रहे हैं। जब इतना इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ तो कृषि हमारी कम होना शुरू हो गई, गांव से हमारी जनता शहर में आना शुरू हो गई, शहर में रोज़गार थे, तो ये पूरा एक माहौल बना। उस माहौल में क्या हुआ, वहीं से फर्टिलाइजेशन शुरू हो गया। पहले आप आप अगर आप स्वयं यंग हैं तो आपके माँ बाप या आप खुद जिस तरह की हम दाल खाते थे, रोटी खाते थे, अनाज खाते थे या सब्जियां खाते थे, वो सारी ऑर्गेनिक थी। अब हमको दुकान में जाके ख़रीदना पड़ती है ऑर्गेनिक सब्जी के लिए, वरना हमको जो मिल रहा है सारा केमिकल हम खा रहे हैं, हमारा इतना प्रदूषण हो गया। तो विकास तो हुआ सो हुआ, विकास का जो अवसाद है या उसका जो नेगेटिविटी है, उस सब से हम पूरी तरह से पीड़ित हैं। और 60 वर्ष के बाद मैं इसकी चर्चा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ग्रह विन्यास वही है जो उस समय उत्थान और पतन का था। इस समय उत्थान है, हम पतन को रोक सकते हैं।
तो इस दिवाली को कुछ नया हो जाए, इसलिए हमने विषय चुना। हम चाहते हैं कुछ नया हो जाए और नया होने के लिए हमको सोचना पड़ेगा। जब हम दिवाली का उत्सव मनाते हैं तो बेसिकली हम क्या सोचते हैं कि अगला वर्ष हमारे लिए अच्छा हो, परिवार के लिए अच्छा हो, सुख संपत्ति के लिए अच्छा हो, शांति के लिए अच्छा हो, स्वास्थ्य के लिए अच्छा हो, हमारे परिवार के लिए अच्छा हो, ये हम सब सोचते हैं। और इसी तरह से हम अपनी जनरेशन के लिए काम करते हैं, आने वाली पीढ़ियों के लिए हम काम करते हैं। तो हम अपनी व्यक्तिगत पीढ़ी के लिए तो काम करते ही हैं, मैं अपने परिवार के लिए काम तो करता ही हूँ, लेकिन राष्ट्र के प्रति कौन काम करेगा? ये जिम्मेदारी हमारी है। जिस स्थिति में हम आ गए हैं वहाँ पर अगर हर आदमी चैतन्य नहीं होगा, हर आदमी अगर नहीं जागेगा, हर आदमी अगर आज के दिन प्रण नहीं लेगा कि मुझे कुछ राष्ट्र के प्रति करना पड़ेगा, तो ये दिवाली बेमानी हो जाएगी। आपकी दिवाली तो बन जाएगी, लेकिन आगे वाली जनरेशन की दिवाली नहीं बनेगी। तो इस दिवाली पे जो ग्रह स्थिति है उसकी बात कर रहा हूँ। एक और नया पक्ष है, उसकी बात करते हैं। हमारा जो शरीर है ये पंचतत्व का बना हुआ है, आप सब जानते हैं। ये ब्रह्मांड भी पंचतत्व का है और हम जहाँ रहते हैं वो सोलर सोलर सिस्टम है, सौर मंडल है। हम सौर मंडल के प्राणी हैं। यूँ तो पूरा ब्रह्मांड है, हम सौर मंडल में रहते हैं। सौर मंडल में जो है उसमें जो ग्रहों का राज्य है, सूर्य और सूर्य के साथ सारे ग्रह, उसमें पृथ्वी भी एक ग्रह है जो घूमती रहती है। अभी मैं आपसे बैठे बैठे जितनी देर बात कर रहा हूँ, पृथ्वी काफ़ी घूम गई अपनी धुरी पर। हम वहाँ नहीं हैं, हम पृथ्वी पर भी अंतरिक्ष में हैं। चंद्रमा पे अंतरिक्ष में जाएंगे तब जाएंगे। आज जहाँ आप बैठे हुए हैं वहाँ आप घूम रहे हैं, इसलिए हर क्षण आपके विचार घूम रहे हैं। आप एक विचार से चलते हैं, लेके सवेरे मैं इस कार्य को करूँगा, दोपहर तक तो पता नहीं सौ विचार आपके साथ आ जाते हैं। तो जितना जैसे पृथ्वी घूम रही है ऐसे ही ग्रह घूम रहे हैं। इसलिए ये जो त्यौहार होते हैं इनका बड़ा महत्व है। पूजा पाठ तो करना ही चाहिए, ध्यान करना चाहिए। अगर इन दिनों में आप पूजा पाठ करते हैं, ध्यान करते हैं, उसके अलग अलग फल हैं, ऐसे शास्त्रों में लिखे हुए। तो जो हमें बात कर रहा था कि हमारा शरीर जो है पंच तत्व का बना हुआ है, उसमें पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, पांच चीज़ें हैं। तो पांच चीज़ों से हमारा शरीर बना हुआ है, पांच चीज़ों से ब्रह्मांड बना हुआ है। और इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है जल। सत्तर परसेंट मेरे शरीर में, आपके शरीर में सत्तर परसेंट जल है, वाटर है। और पृथ्वी में भी सत्तर प्रतिशत वाटर है। पृथ्वी का जल दूषित हो गया, पूरी पृथ्वी का। भारत में भी ये स्थिति है, नदियाँ हमारी सूख गई, गंगा सूख गई, जमुना तो दिखती नहीं, नर्मदा सूख गई, चंबल सूख गई, कावेरी का झंझट पड़ा हुआ है। तो ये सारे जो हमारे नदियाँ सूखी, उससे हमारा पर्यावरण बदला, हमारी वायु बदली। और जब नदियों से पानी नहीं मिलेगा, ज़मीन में पानी नहीं मिलेगा, तो हम तो सर्वाइव कर जाएंगे जैसे तैसे, हमारी जनरेशन का क्या होगा। इसलिए मैंने सोचा आज की दिवाली पे बाकी पूजा तो हम करेंगे ही, मैं आपका पूजा का समय बताऊंगा, लेकिन ये जो हमारी हमारी पीढ़ियों के प्रति जो जिम्मेदारी है उसका निर्वाह कौन करेगा? अगर हम नहीं करेंगे तो क्यों करेगा? और ग्रह 1959 के बाद अब जो योग बन रहा है 60 वर्ष के बाद, ये बोलता है तब हम शायद इतने चैतन्य नहीं थे, हमारी एजुकेशन इतनी अच्छी नहीं थी, हम गुलामी से निकले थे, हम नई सोच के लोग नहीं थे पूरी तरह से। अब हमारी पीढ़ियाँ बदल गई, हम नई सोच में चल सकते हैं, हम इस भारतवर्ष को एक नया माहौल क्रिएट कर सकते हैं, इस तरह का माहौल है। और पेड़ों का जो मैं बात करूँगा अभी, तो यहाँ क्या हुआ, सत्तर परसेंट जो हमारा वाटर है वो दूषित है, मिलता नहीं। मेरे फादर गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर थे, तो उन्होंने काफ़ी बांध बनाए नदियों में भी और नहरों में भी। तो वहाँ पर हमको खोदना पड़ता था, मैं यंग था तो मैं भी जाता था, साइड पे रहता था। तो दो तीन फुट खोदो, जहाँ से हमको बेसमेंट में कॉलम बनाने होते थे, कंक्रीट डालना पड़ती थी, तो दो तीन फुट पे पानी आता था। वो कितने जनरेटर लगा के पानी नहीं सूखता था। आज आप पचास फीट चले जाओ कहीं भी, पानी मिलने को राज़ी नहीं है, पानी मिल के राज़ी नहीं है, और पानी जो मिल रहा है वो दूषित पानी मिल रहा है। तो यहाँ पर हमारी जिम्मेदारी यह है इस दिवाली पर इस तरह से हम हमको संकल्प करना पड़ेगा, हर व्यक्ति कम से कम एक पेड़ लगाए। और पेड़ों का अथर्ववेद में जिक्र है, अथर्ववेद बोलता है कि पेड़ लगाने से हमारे को जो ग्रह हैं, ग्रहों का असर किस पे होता है? ग्रहों का असर मनुष्य पे तो होता ही है, वनस्पति पे होता है, पेड़ों पर होता है। तो वनस्पति पे जो असर होता है उससे ही तो ऑक्सीजन हमको मिलती है। हमारी ऑक्सीजन का आधार क्या है? तो हर पेड़ का कहीं ना कहीं महत्व है, हर ग्रह से पेड़ भी संचालित है। अगर हम कोई पेड़ लगाते हैं तो उससे हमारा वो ग्रह भी शुद्ध होता है, ग्रह भी हमारा अच्छा होता है। बजाय कि हम नग पहने या और कुछ करें, एक मात्र पेड़ लगाएं और फिर उसकी सेवा करें, उसको अपने तक देखें। अगर हम एक ऐसा प्लान करें, अभी ये 2019 की दिवाली है, इसके बाद हम एक नए दशक की बात करें और इस 21वीं शताब्दी में हम नए दशक में जा रहे हैं, थर्ड दशक में जा रहे हैं, थर्ड डिकेड में जा रहे हैं। तो हर सेंचुरी का एक अपना ग्रह ग्रह विन्यास होता है। जैसे मैंने 59 से यहाँ की बात की, अगली बार मैं बात करूँगा कि हर सेंचुरी का एक अपना भाग्य होता है। उन्नीसवीं जो अठारहवीं शताब्दी थी, वो शताब्दी वो थी जहाँ पर जिसके पास लैंड थी, ज़मींदार रूल कर रहा था और बाकी आदमी उसकी गुलामी कर रहे थे। ज़मींदार का राज होता था गांव से लेके और शहर तक। और उन्नीसवीं शताब्दी जो थी, आखिरी बीसवीं शताब्दी थी, उसमें जो राज था, उसमें राज था इंडस्ट्रियलाइजेशन का, इंडस्ट्री का राज था, मशीन का राज था। तो अब जो राज है, अब बायोटेक और पता नहीं किस किस का राज है। तो ऐसे में अगर हम अपने जो पंचतत्व भूत है उससे कटेंगे तो फिर हमारे को बड़ी दिक्कत आएगी। तो हर जगह हर व्यक्ति को एक संकल्प करना पड़ेगा अपनी सीमा के साथ, जहाँ भी हो, आप गमले में भी लगा सकते हैं, बाद में उसे किसी नर्सरी को सौंप सकते हैं, किसी गांव में है तो वहाँ लगा सकते हैं। तो कोई ना कोई पेड़ लगाएं और हर पेड़ का कोई ना कोई महत्व होता है। तो मैं आपको इसका पेड़ का महत्व भी बताता हूँ, इससे आपको आसानी होगी। जिससे अगर मान लो कोई सूर्य का, अगर आपका सूर्य ख़राब है कुंडली में और अगर आप अर्क का पेड़ लगाते हैं, लोग तो पूजा करने को बोलते हैं, हम बोलते हैं पेड़ लगाइए, उसको पानी दीजिएगा तो आपका सूर्य अच्छा हो जाता है, सूर्य की समस्या खत्म आपकी कुंडली में। अगर आपका चंद्र खराब हो तो अर्क, तो ढाक का पेड़ लगा सकते हैं, छोटा सा पेड़ होता है तो ढाक के पेड़ से भी आप उसकी समस्या हल, हल हो सकती है। मंगल खराब हो तो खैर का पेड़ लगा सकते हैं, वो घर में नहीं लगा सकते, बाहर लगा सकते हैं। इस तरह से भी। और इसी तरह से अगर बुध आपका ख़राब हो तो अपमार्ग, इसको भी बाहर ही लगा सकते हैं, घर में नहीं लगा सकते, लेकिन इससे भी आपका ग्रह शांत होता है। अगर गुरु खराब हो तो पीपल का पेड़ लगा सकते हैं, लेकिन पीपल का पेड़ घर में नहीं लगाना चाहिए क्योंकि उसकी जड़ें बहुत नीचे तक चली जाती हैं, इसलिए गांव में पीपल का पेड़ बाहर होता था। ऐसे ही बरगद का पेड़ अगर कोई लगाते हैं तो घर के बाहर, गांव के बाहर लगाना चाहिए। तो इस तरह से अगर शुक्र खराब हो तो गूलर का पेड़ लगा सकते हैं, उससे गूलर अच्छा और उससे ये अच्छा होता है। और शनि खराब हो तो शमी का पेड़ लगा सकते हैं। राहु खराब हो चंदन, चंदन की स्थिति ये है एक, एक, एक ज़माने में भारतवर्ष में चंदन इतना था कि उसकी कमी नहीं थी। अब हमको चंदन के पेड़ खरीदने पड़ते हैं क्योंकि चंदन काट नहीं पाते। तो ये बहुत सारी समस्याएं हैं जिसमें सरकार को भी सोचना पड़ेगा। और केतु खराब हो तो अश्वगंधा का पेड़ लगा सकते हैं। तो ये सारे पेड़ हैं। इसके अलावा फूल पत्ते जो भी आप लगा सकें, जिस वातावरण को शुद्ध कर सकें। एक बात आपको और बता दूं, एक पेड़ एक दिन में बीस हज़ार लीटर पानी देता है इस नेचर को, वहाँ से ऑक्सीजन आती है। एक पेड़ वो ज़मीन को भी ज़मीन के पानी को सोखता है, उसके पानी को थामता है और पेड़ के नीचे से लेकर ऊपर तक पानी होता है, पत्ते में पानी होता है, जड़ में पानी होता है, तने में पानी होता है, अगर सूखा ना हो तो हर जगह उसमें पानी रहता है और वो पूरे वातावरण को शुद्ध करता है। और जब वातावरण को शुद्ध करता है तो हम पूरे एनवायरनमेंट को शुद्ध करते हैं। इससे हमारी नदियों की स्थिति दोबारा से अच्छी होगी। अगर हम कम से कम हर दिवाली एक पेड़ लगाना शुरू करें, उसकी रक्षा करें, अगले दस साल तक करें, तो मैं समझता हूँ एक अलग नया माहौल क्रिएट कर सकते हैं। इसलिए हमने इस प्रोग्राम का नाम रखा है कि इस दिवाली कुछ नया हो जाए, जिससे हम अपना भला तो करें ही और अपनी जनरेशन का भला करें। हमको पीढ़ियों के बारे में सोचना पड़ेगा और हर माँ बाप अपने बच्चों के बारे में सोचता है, लेकिन देश के बच्चों के बारे में सोचने का ज़ुम्मे ज़ुम्मा भी हमारा है। सरकारें जो करती हैं वो उचित है, लेकिन हमारी भी ज़िम्मेदारी है। मुझे चाणक्य का याद आ रहा है एक वाक्य। चाणक्य बोलता था, राजा जो करे सो करे, प्रजा ना करे तो राजा भी कमज़ोर पड़ जाता है। तो प्रजा की भी ज़िम्मेदारी है, हर आदमी की ज़िम्मेदारी है, उसको उस तरह से निभाने का प्रयास करें। हाँ, लक्ष्मी के जो मुहूर्त हैं मैं आपको बता देता हूँ। अमावस्या जो तिथि है शुरू हो रही है तेईस तारीख को, सॉरी सत्ताईस तारीख को बारह बजकर तेईस मिनट पर दोपहर को, और अमावस्या तिथि समाप्त होगी आठ बजकर नौ बजकर आठ मिनट अट्ठाईस अक्टूबर को अगले दिन। और प्रदोष काल जो है वो है सत्रह चालीस से लेकर बीस चौदह तक यहाँ आप पूजा कर सकते हैं। और जो वृषभ काल की जो पूजा है वो है अट्ठारह बयालीस से लेकर और बीस सैंतीस तक। इसी तरह से सिंह काल जो है रात्रि का, सिंह राशि वाला, वो है एक बजकर बारह मिनट से लेकर और तीन तीस तक, यानी अट्ठाईस की रात हो जाएगी। और शुभ चौघड़िया आपको मिलेगी दोपहर में, शुभ चौघड़िया मिलेगी तेरह बजकर उनतीस मिनट से लेकर और चौदह बजकर तिरपन मिनट तक, ये हम उसमें देंगे भी, मैं बोले जा रहा हूँ। और शाम का जो शुभ अमृत और चर चौघड़िया है वो है सत्रह चालीस से लेकर और बाईस उनतीस तक। और रात्रि की जो लाभ चौघड़िया है वो है एक इकतालीस से लेकर तीन सत्रह तक, यानी अट्ठाईस तारीख आ जाएगी। और प्रातः की शुभ घड़ी जो चौघड़िया है वो है चार चौवन से लेकर छः तीस तक, यानी कल। तो दिवाली को आप घर में पूजा करें, ऑफिस में पूजा करें, नए कपड़े पहनें, अच्छी मिठाई खाएं, अच्छी मिठाई बांटें, सुख बांटें, ये करें। साथ में एक संकल्प करें कि आज आप एक पेड़ लगाएंगे और मैं बोलता हूँ अगले दशक में, यानी आज से दस साल बाद वो पेड़ आपका फल देगा और पेड़ आपका छाया देगा और पेड़ आपका पानी देगा और पेड़ आपका प्रदूषण हटाएगा और नए तरीके से हम जीना शुरू करेंगे। इसी इसी दौर में प्लास्टिक का यूज़ ना करें और जो काम ना करें। दिवाली का काम ये भी होता है। मैंने सोचा, मुझे इंट्यूशन हुआ कल रात, मैंने कहा मैं प्रोग्राम करूं तो ऐसा कुछ करूं जिससे मैं अपने मन की बात कह, कह सकूं और राष्ट्र के प्रति मेरी भी एक जिम्मेदारी है, मैं जिम्मेदारी निभा रहा हूँ। धन्यवाद। Very happy Diwali to all of you.
Astrology की सटीक जानकारी के लिए विश्वविख्यात एस्ट्रोलॉजर Ajai Bhambi के यूट्यूब चैनल एबीसी चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल के बटन पर जरूर क्लिक करें।